बच्चो आज क्रशिक के टॉपिक के अंतरगत मैं आपको खाद्यान फसलें जिसमें सबसे पहले मैं आपको गिहूं के बारे में जानकारी दूँगी गिहूं उत्पादन के रिष्टी से भारत में ऐसा देश है जहां प्राचिन समय से इसका उत्पादन किया जा रहा है भारत में गिहूं महत्पुन खाद्यान फसलें वर्तमान समय में भारत चीन के बाद गिहूं उत्पादन की दृष्टी से विश्व में दूसरा इस्थान रखता है भारत में गिहूं उत्पादन एवम उत्पादक छेत्रफल की दृष्टी से खाद्यान फसलें फसलों में चावल के बाद दुत्ते स्थानें भारत में गिहूं का उत्पादन शीत काल यानि उत्तर पश्चिमी छेत्र में अधिक्तर किया जाता है देश में प्लब्द कुल क्रशी भूमी के 19.4 प्रतिशत तथा खाद्यान उत्पादन कुल भूमी के 22 प्रतिशत भाग में गिहूं का उत्पादन किया जाता है खाद्यान फसलों के द्रश्चि से उत्पादित सभी फसलों के उत्पादन में गिहूं का योगदान 34.9 प्रतिशत है इस द्रश्चि से भारत में गिहूं एक मुख्य फसल है जिसके उत्पादन पर भारत की लगबग 30 प्रतिशत जन संक्या का जीवन निर्बर करता है भारत में गेहूं की फसल बड़े पैमाने पर पैदा की जाती है क्योंकि गेहूं के उत्पादन के लिए जो भोगलिक एवं मानविये परस्तितियों की आवशक्ता होती है वे सब यहां उपस्तिते जैसे नमबर वन तापमान गेहूं समशीतोष जलवायू में पैदा किया जाता है भारत में गेहूं का उत्पादन अक्टूवर नमबर से मार्च के मद्धे में किया जाता है इस समय शीत रुतु होती है इसलिए भारत में गेहूं शीत काल में उत्पादित किया जाता है योग की फसल को बोने से काटने तक कम से कम वे अधिक तापमान की आवशकता रहती है बोते समय 10 डिग्री सेल्सियस बढ़ते समय 15 डिग्री सेल्सियस तता पकते समय एवं काटते समय 25 डिग्री सेल्सियस तापमान की आवशकता रहती है और ये तापमान जहां पर गे हूं भारत में पैदा किया जाता है वहाँ पर इस तरह का तापमान पाया जाता है जिसके कारण क्योंकि फसल का भारत के विबिन शेक्तरों में उत्पादन किया जाता है यानि पैदा किया जाता है दूसरा आता है वर्शा ग्योंग की फसल के लिए 50 से 75 सेंटिमीटर वर्षा की आवशक्ता रहती है इससे कम होने पर सिचाई की अधिक आवशक्ता होती है ग्योंग की फसल के लिए इससे कम होने पर सिचाई की जाती है तता अधिक होने पर ग्योंग की फसल के लिए हानिकारक होती है यानि 50-75 cm वर्षा के आवशक्ता होती है और यदि इससे कम वर्षा होती है तो ग्योंकी फसल को सिचाई के साधनों के आवशक्ता होती है और यदि बहुत अधिक वर्षा हो जाती है तो वो भी ग्योंकी फसल के लिए आनिकारक होती है ग्योंकी फसल को बोने के कुछ समय बाद चक्रवाती है वर्षा जिसको महवट होना इसके लिए अतिलाबदायक उता है मिट्टी ग्यों उत्पादन के लिए नमियुक्त यानि उपजाओ मिट्टी की आवशक्ता होती है जिसमें जैविक हामुस की मात्रा अधिको हलकी दोमठ, चिकनी, उपजाओ, काली मिट्टी, इसके लिए उप्युकते, उपजाओ मिट्टी के साथ साथ गेहूं उत्पादक छेतर, समतल भी होना चाहिए ताकि आधुनिक क्रशी उत्पादक यंत्रों का पियोग आसानी से किया जा सके, क्योंकि यदि उचा नीचा होने में कठनाई आएगी, इन कार्णों के अत्रिक्त और भी अनेक कारों हैं, जो कि ग्योंकी फसल के उत्पादन पर अपना गहरा प्रभाव डालते हैं, जैसे सस्ते एवन प्राप्त शर्मिकों की आवशक्ता होती है, तो भारत के अंदर ये सस्ते मजदूर आसानी से मिल जाते हैं, ग्योंकी फसल के लिए पुंजी की आवशक्ता होती है, क्योंकि पुंजी होगी तो किसान आधुनिक टेक्नोलोजी का इस्तेमाल करेगा और कर्शी का उत्पादन अधिक कर सकेगा, यातायात की सुवीदा होगी, तब ही फसलों को जो उत्पादन होगा, उसको दूसरे छेत्रों में आसानी से बेजा जा सकेगा, एवं रसाइनिक उव्रकों की उपलग दिता वे उत्तम किसम के बीजों की प्राप्ती ऐसे कारक है जिनका ग्यों की फसल पर प्रवाव पढ़ता है, जितना परशा तापमान मिट्टी का पढ़ता है, लेकिन इन कारकों क की अनुकल दर्शा होने के कारण प्रती हेक्टर उत्तमादन अधिक होता है, उत्तमादित ग्यों को आसानी से मांके छेत्र पर बेजा जाता है, तो इस तरह ग्यों की फसल के उपर बोगलिक एवं मानविये कारत दोनों का ही प्रवाव पढ़ता है, अब भारत में ग्यों उत्पादन का वित्रण। भारत में गेहूं उत्पादन की दृष्टी से सतलच, यमना एवं कुपरी गंगा की मैदानी भाग सर्वादित महत्पूने या प्राप्त जल उपजाव मिट्टी एवं संतल भूमी होने की कारण इस छेत्र में भारत में उत्पादित गेहूं का दो तियाई भाग उत्पादित किया जाता है। उत्तर प्रदेश यह राजय भारत के कुल गेहूं का तीस प्रतिशत भाग उत्पादित करके पहला इस्तान रखता है। प्रमुक गेहूं उत्पादत के जो छेत्र उत्तर प्रदेश में वो गंगा यमना घागरा नदियों के उपजाऊ मेदानी भाग है जहां प्रतिवर्ष नदी अपने साथ उपजाऊ जलोड मिट्टी लाती है और इस भाग में बिच्छा देती है कुल क्रशी का भूमी का 32 प्रतिशक भाग पर केवल गेहूं की फसल उगाई जाती है इसी प्रकार परवतिय एवं पठारी छेक् कि अर्तिक संपून राजे का राजे में गेहूं का उत्पादन होता है बलेंडशर, मेरट, सारनपूर, मुरादावाथ, मुझफर नगर, उत्तर प्रदेश के मुख्यें गेहूं उत्पादन जीले है दूसरा आता है पंजाग इस राजे में गेहूं प्रती हेक्टर प्रवादिक है कम भूमी पर गेहूं की फसल बोने के बाद भी उत्पादन अधिक्ता होने का कारण है राजे का अधिक्ता के कारण यह राजे भारत में दूसरा मुख्य उत्पादक राजे है भारत के कुल गेहूं उत्पादन का लगबत किस प्रतिशत गेहूं किसी पुरकों का अधिक्तम, उप्योव, उन्नत बीज, नहरो द्वारा सिचाई की सुवीदा एवं उपजाव मिट्टी के कारण प्रती हेक्टर उत्पादन अधिक होता है। पंजाब के समानी आधुनिक कशी अंतरों का अधिक्तम उप्योग करकर, रसाइनिक खादों का अधिक उप्योग करके वे उपजाव मिट्टी वे नहरी सिचाई की सुवीदा के कारण प्रती हेक्टर उत्पादन नहापर बहुत अधिक है। इसके बाद आता है मद्देपदेश। की ग्राही है गौलियर, उज्जान, निमाड, जवलपूर, रिवा, बोपाल, आधि ऐसे भाग हैं जहां ग्योग का उत्पादन होता है। इस राज्य के उत्रि पूर्वी, दक्षनी पूर्वी, सीमावर्ती छेत्रों में ग्योग का उत्पादन किया जाता है। श्री गंगा लगर ग्यों के उत्पादक जिला है। यहां राज्य के कुल उत्पादन का सक्त्रे प्रतिशत से अधिक भाग का उत्पादन किया जाता है। जैपुर, कोटा, भरतपूर, अलवर, अन्य जीले हैं जो ग्यों उत्पादक जीले हैं। बियार, बियार में गंगा नदी का मध्यवर्ती मैदानी भाग इन राज्यों में विस्तिरते हैं। यहां उपजाओ भूमी वैसिचाई की सुवीदा की अनुकुल परस्तितियों के कारण ग्यों की खिती की जाती है। मुंगेर, सारन, बोजपुर, बेगु सराय यहां की प्रमुक ग्यों उत्पादक जीले हैं। अन्य ग्यों उत्पादक राज में पश्चिम बंगाल ने जैसे मुशिदाबाद, नदिया, वीर भूमी, वर्दमान, शामिले। हिमाचल प्रदेश में कागडा, मंडी, शिमला जहां ग्यों का उत्पादन किया जाता है। इसी परकार करनाटक, महराष्ट, गुजरात, तमिल, नाडू ग्यों के अन्य उत्पादक राजे हैं जहां ग्यों की बड़े प्यमाने पर खेती की जाती है। ग्यों का जो उत्पादन है भारत में दिन परती दिन बढ़ता जा रहा है। हरित क्रांती के बाद भारत में उन्नत बीच रसाइनिक खातका उप्योग के कारण आज भारत ग्यों की उत्पादन में पूरी तरह आत्म निर्वर हो गया है। पहले भारत अपने आवशक्ताओं की पूर्ती के लिए औस्टेलिया, कनाडा, सेंक्तराज, अमेरिका, रूस, अर्जन्टाइना से ग्यों का आयात करता था। लेकिन वर्तमान में भारत में ग्यों उत्पादन का अधिक्तम पड़ोसी देशों को निर्यात करने लगाए। जैसे अफगानिस्तान, कोरिया, बंगलादेश, आधी देश में ग्यों का निर्यात करता है। इस तरह बारत की खाद्यान फसलों में ग्यों का महत्पून स्थान है और बड़े प्यमाने पर यहां पर ग्यों की खेती की जाती है तो धन्यवाद कल आपको दूसरी खाद्यान फसल के वारे में जानकारी दूंगे इस तरए और चसlav में जानकारी जाती है